सक्ती जिले में कुपोषित बच्चे के प्रबंधन के लिए आधिकारिक कार्यशाला आयोजित की गई, जिसमें सभी परियोजना अधिकारियों और पर्यवेक्षकों को प्रशिक्षण दिया गया। महिला और बाल विकास विभाग की जिला पोषण समन्वयक किरण काजल ने बताया कि छत्तीसगढ़ में इस कार्यक्रम का क्रियान्वयन 11 चरणों में किया जा रहा है। सक्ती जिले के परियोजना अधिकारी और महिला कार्यकर्ता उपस्थित थे। शनि जयंती की पूर्व संध्या पर राजनांदगांव शहर के रानी सागर तालाब के पास स्थित शनिधाम मंदिर में दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर डेढ़ लाख से अधिक दीप प्रज्वलित कर जल संरक्षण का संदेश दिया गया। वहीं पर विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर मेरा पेड़ मेरा परिवार अभियान की शुरुआत की गई है। सनातन संस्कृति में प्राचीन काल से ही नदियाँ और तालाब आस्था का केंद्र रहे हैं। आज वट सावित्री का पर्व सुहागिन महिलाएँ श्रद्धा भक्ति से मना रही है। मान्यता है कि आज ही के दिन सावित्री अपने पति सत्यवान के प्राण यमराज से वापस लेकर आई थी, जिसके बाद उन्हें सती सावित्री कहा जाने लगा। गरियाबंद जिले के फिंगेश्वर की सुहागिन महिलाओं ने इस पर्व में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और उत्साहपूर्वक वट सावित्री की पूजा अर्चना की। बालोद जिला मुख्यालय से लगभग 20 किलोमीटर दूर आसरा गाँव में रोजगार सहायक द्वारा ग्रामीणों से वसूली करने का मामला सामने आया है। ये रोजगार सहायक मनरेगा में काम करने वाले मजदूरों से साठ रुपए मिट्टी ढुलाई के नाम पर रोजगार सहायक की ओर से वसूली करता है। इसकी शिकायत ग्रामीणों ने जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी से की और उसके खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की गई है।